हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chhatrapati Shahu ji Maharaj university annual exam 2020 के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि Kanpur University से रिलेटेड फुल इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि यूजीसी और शासन के बीच फंसे सात छात्र। यूजीसी और शासन के बीच छात्र फंस गए हैं, कभी परीक्षा होगी कभी नहीं, इसको लेकर छात्र अब कंफ्यूजन के साथ तनाव की स्थिति तक पहुंच गए हैं। उनतीस जून को शासन ने स्नातक और परास्नातक के सभी छात्रों को प्रमोट करने का फैसला लिया था। अभी प्रमोट करने के मानक तय किए जा रहे थे। इसी बीच 6 जुलाई को यूजीसी ने अंतिम वर्ष के चार छात्रों की परीक्षा सितंबर माह में कराने का आदेश जारी कर दिया। विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि वह शासन के नए आदेश की राह देख रहा है। Csjmu की परीक्षाएं मजाक बनकर रह गई हैं और परीक्षा देने वाले करीब सात लाख से अधिक छात्र इस कंफ्यूजन से जूझ रहे हैं। पच्चीस फरवरी से शुरू हुई परीक्षा लॉकडाउन के कारण स्थगित हो गई। फिर परीक्षा कराने का नया शेड्यूल मई में तैयार हुआ। बाद में इसे बढ़ाकर बीस जून तैयारी की गई, मगर कोरोना मरीज बढ़ने से इसे निरस्त करना पड़ा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए Kanpur University फाइनली, जो स्टूडेंट Kanpur University से बिलोंग करते हैं, Kanpur University finally Uttar Pradesh government के नए आदेश की राह देख रहा है। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी स्टूडेंट जानते हैं कि यूपी गवर्नमेंट ने पहले तो उनतीस तारीख को सभी स्टूडेंट को की परीक्षाएँ निरस्त कर दी थी कि यह परीक्षा नहीं होगी और अब प्रमोट करने के मानक तय किए जा रहे थे, लेकिन यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने सितंबर माह परीक्षा कराने का आदेश दे दिया। तो फ्रेंड्स, अब यूनिवर्सिटी का कहना है कि जो फाइनल निर्णय होगा वो यूपी गवर्नमेंट का होगा और Kanpur University यूपी गवर्नमेंट के नए आदेश का इंतज़ार कर रही है। यूपी गवर्नमेंट ऑलरेडी पहले कह चुकी थी कि जैसे ही यूजीसी की नई गाइडलाइन आनी आएगी उसके एक दिन बाद, यानी एक तारीख को आनी थी, दो तारीख को ये फाइनली डिसीजन आ जाना था, लेकिन छः तारीख को आ जाने के बाद अभी तक यूपी गवर्नमेंट ने परीक्षाओं और प्रमोशन के बारे में कोई निर्णय नहीं लिया है। काफ़ी स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि क्या सर यूपी गवर्नमेंट परीक्षाओं को निरस्त कर स्टूडेंट को प्रमोट कर सकती है, यूजीसी की बात नहीं मान सकती है। तो फ्रेंड्स, ये डिपेंड करता है यूपी गवर्नमेंट पर कि वो अपने यहाँ के तात्कालिक हालतों को देखते हुए यूजीसी के से ये निर्देश प्राप्त कर ले कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में परीक्षा कराना संभव नहीं है। तो ये बिल्कुल हो सकता है। स्टूडेंट इस टॉपिक पर लगातार कमेंट कर रहे हैं कि क्या सर अब भी यूपी गवर्नमेंट परीक्षा निरस्त कर स्टूडेंट को प्रमोट कर सकती है? तो हाँ, बिल्कुल कर सकती है। ये डिपेंड करता है यूपी गवर्नमेंट पर।
Kanpur University और उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का विश्वविद्यालय परीक्षाओं पर निर्णय क्या होता है, इसकी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel.